नमस्कार दोस्तों मैं रीता आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल रीता जी विहारी कीचन में और देखिए आज हम हेल्दी पोष्टीक नास्ता बना रहे हैं इसके लिए मैंने पका हुआ पपीता लिया है चील लिये हैं छील के अच्छी तरह से धो लिये हैं धो के पास फल है इधर आप देख सकते हैं और इन सब को हम बारिक बारिक सब को काटेंगे यह गाजर है इसको भी हमने अच्छा तरह से छूरी के छूरी चाकू उसकी सहायता से रगर रगर के धोलिये हैं अब इसको भी छोटा-छोटा पीस में काटेंगे यह नास्ता सुबा में आ आपका हेल्थ बहुत अच्छा रहेगा आज कल के दुभागदर के दुनिया में लोग खाना तो खाते हैं बस इसी तरह पेट भरने के लिए लेकिन जो उन्हें चाहिए पौश्टी का हार जो वो लोग नहीं खाते हैं तो आप कम से कम हप्ता में दो बार भी खायेगा तो सब्सक्राइब करें आपका पूरा हो जाएगा जितना भी आपका पौश्टीक है इससे मिल जाएगा यह नास्ता से खीरा है इसको भी अच्छी तरह से हमने छील के ढूली आज़ा से तरह से रह इसको घोल गोल राउंड में काटा है कि इसे अच्छी तरह से हमें चील के दोलिया है अच्छा से देखिए इसको भी हम काटते हैं जा चीकुंदर में तो आइरन विटामीन सारे पाए जाते हैं बहुत सारे रहते हैं चीकुंदर तो आदमियों को खाना ही चाहिए इंसान को कम से कम एक टुकरा रोज खाएगा उसको कोई बिमारी नहीं होगा हमारे पास अभी इतने इसलिए हमने सब को सभ्यूखन मिला के काट लिए आपके पास इतने भी हो आप इसमें डाल सकते हैं आप इसमें बंदा पालक भी काट सकते हैं और यह देखिए मेरा कितना सुन्दर यह नास यह देखिए यह बन के तयार हो गया है देखिए दोस्तों यह मेरा कलर फुल नास्ता तयार हो गया है और इसमें हम काला नमक थोड़ा छिर देंगे इससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा तो आप यह ऐसा नास्ता घर में बनाएए और पूरे परिवार के साथ मिलके खाएए और हर विमारी को दूर रखिया अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए अच्छा लगा होगा तो कमेंट कर आपके हमको बता सकते हैं यह देखिए दूस्तो मेरा नास्ता तयार हो गया है